टीम बनाना अपने आप में एक हरकुलियन टास्क है, बहुत समय लगता है, टाइम लगता है और हर लेवल पर अलग अलग टीम बनानी पड़ती है। मान लीजिए अगर आपको राजनीति में सिर्फ पद लेना है या पदाधिकारी बनना है तो अलग तरह की टीम होगी। अगर आपको राज्य स्तर पर काम करना है तो टीम को अलग स्तर का बनाना होगा। अगर आपको राष्ट्रीय स्तर पर काम करना है अलग तरह की टीम बनानी पड़ेगी। मान लीजिए आप चुनाव लड़ने वाले हैं तो चुनाव लड़ते समय टीमें अलग अलग होंगी और हर चुनाव में अलग अलग टीमें होंगी। मतलब आप विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे तो अलग तरह की टीमें होंगी, कुछ टीमें कॉमन होंगी। प्रचार करने की टीम तो विधानसभा भी करना पड़ेगा, लोकसभा भी करना पड़ेगा, वार्ड पर भी करना पड़ेगा। लेकिन कुछ टीमें ऐसी होंगी जो निचले स्तर पर अलग अलग बनानी होंगी, अलग तरीके से काम करेंगी और बड़े स्तर पर अलग तरीके से काम करेंगी। लेकिन मोटे मोटे तौर पर अगर आप जब भी चुनाव लड़ेंगे, जब सीरियस होंगे या जब आपको लगे अब वाकई मैंने मन बना लिया कि मुझे राजनीति में वाकई सफल होना है और मैं शिकार नहीं बनना चाहता, तब आप वन टू वन बात कर लीजिएगा, तब मैं विस्तार में आपकी स्थिति देखते हुए आपको गाइड कर दूंगा। अभी मोटे मोटे तौर पर जनरल चीजें बताता हूं, रफ चीजें बताता हूं, जिन चीजों के बारे में तो पता होना ही चाहिए। जब भी आप राजनीति में सफलता के लिए तैयारी करें, जब भी तय कर लें कि मुझे राजनीति में जाना है, तो कम से कम फाइव ईयर प्लान मिनिमम बनाइए, क्योंकि टीम बनाने में कम से कम पांच वर्ष का समय लग जाता है। ये नहीं होगा कि आज आपने तय किया कि मैं राजनीति में आ रहा हूं और आज से ही टीम बननी शुरू हो जाएगी, ये संभव नहीं है। और कई लोग तो जो राजनीति में हैं ऑलरेडी, सांसद बन गए, विधायक बन गए, राष्ट्रीय स्तर प्रदेश स्तर पर संगठन चला रहे हैं, टीम नहीं बना पा रहे हैं। उनको लगता है जो भी लोग हमारे साथ जुड़े वो सब हमारी टीम के मेंबर हैं, जो हमारा पेड स्टाफ है वो हमारी टीम के मेंबर हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पेड स्टाफ नहीं हो सकता है, आपके फैमिली मेंबर, आपका पेड स्टाफ, ये सब भी आपके टीम मेंबर हो सकते हैं, लेकिन वो आपके टीम मेंबर हैं या नहीं हैं इस पर डिपेंड करेगा कि वो आप उनको टीम के रूप में तैयार कर रहे हैं या स्टाफ या परिवार के रूप में तैयार कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज तो समय चाहिए होगा, टीम बनाने में समय लगता है। जैसे मैंने बता दिया आइडियली तो फाइव ईयर प्लान कम से कम होना चाहिए। और वैसे तो राजनीति में कोई एग्जिट की जरूरत ही नहीं है। एक बार आपने तय कर लिया कि मुझे राजनीति में जाना है, मैं राजनीति में काम करना चाहता हूं, तो आप अब लंबे समय तक राजनीति में काम करिए। जब आपको लगे मुझे राजनीति में काम नहीं करना, आप इससे बाहर चले जाइए। यू टर्न नहीं है। कभी आप सोचे कि मैं राजनीति छोड़ करके आ जाऊं, तो जितना आपने काम किया होगा वो सब व्यर्थ होने वाला है। जब छोड़कर जाएं या यू टर्न लें तो ये मानकर चलेगा आप जो राजनीति में कर लिया, जो समय पैसा संसाधन लगा दिए, वो सब व्यर्थ हो जाने वाले हैं, उससे कोई रिजल्ट आने वाला नहीं है। और शुरुआत में कैसे करना टीम बनाने का काम, पहले दिन में कोई आपका टीम मेंबर नहीं बनेगा, ये तो मान, बात मान लीजिए, स्वीकार कर लीजिए, चाहे आपका परिवार का व्यक्ति हो या पेड स्टाफ हो, वो टीम में आएगा कैसे? धीरे धीरे आएगा। पहले आप उसको कुछ जिम्मेदारी देना शुरू करेंगे। और कौन सी जिम्मेदारी देनी है, पहले तो अपने बारे में जानना है, आपकी अपनी स्ट्रेंथ, आपकी अपनी वीकनेसेस पता होनी चाहिए। कई बार क्या होता है, जो कमी मुझ में है, मान लीजिए मैं अच्छा कम्युनिकेटर नहीं हूं और मैं अपनी टीम में भी ऐसे लोग रख लूं जो अच्छे कम्युनिकेटर नहीं है। मान लीजिए मेरी पर्सनैलिटी अच्छी नहीं है, लीडर की पर्सनैलिटी अच्छी ना होना और लीडर अपनी टीम में भी ऐसे लोगों को रख ले जिनकी पर्सनैलिटी अच्छी नहीं है, लीडर का कम्युनिकेशन ठीक नहीं है, कन्विंसिंग पावर ठीक नहीं है और अपनी टीम में भी ऐसे लोगों को रख लिया, तो वो तो फिर फेल ही हो जाएगा। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि ऐसे लोग जिनमें कोई गुण हो और वो गुण आपके अंदर हो या आपके अंदर कम हो या आपके अंदर आपको लग रहा है कि मैं इन इन गुणों पे काम ना करके मैं दूसरों पर काम करूँगा, तब जाकर के आप टीम को बनाना शुरू करिए उनके गुणों के आधार पर। और व्यक्ति के गुणों को देखने में, पहचानने में समय लगता है। ये नहीं होता है कि आज किसी से मिले आप इंप्रेस हो गए, वो इंप्रेशन है, हो सकता है कई बार फर्स्ट इंप्रेशन बहुत अच्छा चला जाए, लेकिन जब लगातार निरंतर लंबे समय तक आप उसके साथ समय बिताएँगे, उसके साथ बैठेंगे, उठेंगे, काम करेंगे, तब आपको उसके गुणों के बारे में, उसकी पर्सनैलिटी के, उसके काम करने के ढंग के बारे में पता चलेगा। और टीम बनाने में जो सबसे बड़ा चैलेंज आ रहा है वो यही आ रहा है, लीडर जब टीम की उसको जरूरत है तब उसके पास समय ही नहीं है कि टीम के मेंबर के साथ समय बिताए। और कोई उद्देश्य नहीं होना चाहिए। शुरुआत में जब आपके पास टीम नहीं है और आप किसी को टीम का मेंबर बनाना चाह रहे हैं, अभी आपका उद्देश्य केवल उसे जानना, उसे समझना, उसके साथ टाइम स्पेंड करना होना चाहिए। यह उद्देश्य नहीं हो कि वो टीम में आ ही जाए या उसे टीम मेंबर मान ही लिया जाए। अगर लॉन्ग टर्म में लगे कि माना जा सकता है तो उसको टीम की जिम्मेदारी देंगे, उसके पद के हिसाब से, उसके काम के हिसाब से पद दे देंगे। लेकिन अगर मान लीजिए नहीं लगे, आपको लगता है कि नहीं ये व्यक्ति मैंने सोचा था कि इसके अंदर ये गुण होंगे या ये गुण इस काम आ जाएँगे, वो गुण उसमें नजर नहीं आ रहे हैं, तो कोई बात नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है, दूसरे बंदे पर ट्राई करिए। बार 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 ट्राई करेंगे। एवरेज में बता रहा हूं, यदि 10 बढ़िया लोग आपको मिलेंगे, उन 10 में से हो सकता है एक या दो टीम मेंबर या टीम मटेरियल मिल जाए। हर कोई टीम मेंबर टीम मटेरियल नहीं होता है। और टीम मेंबर और टीम मटेरियल में भी जो 8 लोग रह जाएँगे वो हो सकता है आपकी टीम वाले के मेंबर की टीम में आ जाए, वेस्ट वो भी नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि, अ, 10 में से मतलब 100 लोगों से मिलेंगे तो 10 लोगों की टीम बनेगी और बाकी 90 बेकार ना, वो 90 आपकी सेकेंड लाइन ऑफ लीडरशिप के अंदर, अ, काम करने वाले हो जाएँगे या टीम में काम कर लेंगे। तो पहली चीज तो ये ध्यान रखनी है कि टीम बनाने में समय लगेगा और टीम के साथ टाइम स्पेंड करना, लोगों के साथ टाइम स्पेंड करना। दूसरा, लोगों की जरूरतों को समझना पड़ेगा। हर व्यक्ति की कोई ना कोई जरूरत है। मान लीजिए मैं किसी को अपनी टीम का मेंबर मानता हूं और मैं उसकी बेसिक नीड भी पूरा नहीं कर पा रहा। बेसिक नीड मतलब वो मेरे साथ रहेगा तो उसके खाने की व्यवस्था, आने जाने की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था, अब मैं कहूँ ये सब तुम्हें करनी है, मतलब वो मेरे साथ रहेगा, अपना समय भी लगाएगा, अपने संसाधन भी लगाएगा और वो अपना पैसा सब चीज़ खर्च करे अपने खाने के ऊपर, अपने रहने पर, अपने कपड़ों पर, हर चीज़ पर, और मैं उसे कोई मदद नहीं कर रहा हूँ। ऐसा संबंध कितने दिन तक चलेगा? और अगर वो सक्षम है, वेल टू डू है, तो, तो शायद हो सकता है वो आपकी टीम का मेंबर बन जाए। लेकिन अगर वो सक्षम नहीं है, मान लीजिए कोई नया व्यक्ति है, अभी स्कूल कॉलेज से पढ़ करके निकला है और वो पेरेंट्स पर भी डिपेंड नहीं होना चाहता अपने खर्चे के लिए, तो कम से कम उसे पॉकेट मनी मिल जाए। अच्छा, आपको लग रहा है मैं सैलरी पर नहीं रखना चाहता, उसको सैलरी नहीं देना चाहता, कोई बात नहीं, आप उसके खर्चों के लिए, उसका एक्सपेंस मैनेज करने के लिए तैयारी कर लो। अच्छा, आप नहीं कर सकते, जो आपके परिवार के लोग हैं, एक दो लोग हैं, उन्हें जिम्मेदारी दे दो। जो आपको लग रहा है आपका स्टाफ है कोई, अभी वो टीम मेंबर नहीं बना, स्टाफ है, और कल को हो सकता है वो टीम मेंबर बन जाए, उस स्टाफ को जिम्मेदारी दे दो भी खर्चा तुमने उठाना है इसका। और उस व्यक्ति को एहसास होना चाहिए कि ये व्यक्ति मेरे लिए या मेरे खर्चों के लिए जिम्मेदारी ले रहा है, तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं इसे आगे रखूं और इसके साथ कुछ गलत ना होने दूं। ऐसा ऐसा लॉन्ग टर्म में जब आप लगातार उनके लिए काम कर रहे होंगे और वो लगातार आपके साथ काम कर रहे होंगे, तब जाकर के एक बॉन्डिंग शुरू होगी। और बॉन्डिंग पहली, पहली सीढ़ी है टीम बिल्डिंग की। बॉन्डिंग के बाद भी कई लोग छोड़कर चले जाएँगे, ये नहीं होगा जितने लोगों के साथ बॉन्डिंग हुई सब टीम मेंबर बन जाए ना, ऐसा नहीं होगा। लेकिन कम से कम आपने अपनी तरफ से प्रयास किया।
वे लोग मुझे कहते हैं साहब कब तक प्रयास करना है? जीवन भर करना है। जब तक आप उसे टीम में रखे रहना चाहते हैं तब तक करना पड़ेगा। आपके लिए ये ये एक ऐसा टास्क होना चाहिए जैसे नॉर्मल रूटीन है, खाना खाना, पानी पीना, घूमना, जाना आना, वैसी टीम बनाना, लगातार नए लोगों पर एक्सपेरिमेंट करना। कुछ लोग धोखेबाज भी निकलेंगे, ऐसा नहीं होगा सारे अच्छे होंगे, कुछ आपके नाम का, आपके पैसे का, आपके संसाधन का, आपकी जगह का, दफ्तर का, गाड़ी का दुरुपयोग कर लेंगे। कर लेने दीजिए, क्या लेकर जाएगा। आज अगर कोई व्यक्ति धोखा दे रहा है तो मैं अक्सर बोलता हूं, अगर कोई कल मुझे चीटिंग कर रहा है, धोखा दे रहा है, बेहतर है आज दे दे, आज कम नुकसान होगा। मैं अपनी टीम के लोगों को यही बोलता हूं कि अगर कोई धोखा देकर चला गया तो सोचो उसने अपना कितना नुकसान कर लिया। अगर हम उस पर भरोसा कर लेते तो कल ना जाने कितना लाखों करोड़ों का अरबों का नुकसान कर देता। भाई अच्छा है, भरोसा बनने से पहले ही भरोसा तोड़ दिया तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन क्योंकि लोग भरोसा तोड़ देते हैं, लोग टीम क्यों नहीं बना पा रहे? सबसे बड़ा चैलेंज पता है क्या आ रहा है? क्योंकि दस लोगों ने मेरा भरोसा तोड़ा तो ग्यारहवें वाले के साथ मैं ही चीटिंग कर लूं। ग्यारहवें वाले का भरोसा, इससे पहले कि वो मुझ पर भरोसा, मतलब मैं उस पर भरोसा कायम करूं, मुझे भरोसा कायम नहीं करना, मेरे साथ बहुत गलत हो चुका है, अब मैं ग्यारहवें के साथ खुद चीटिंग कर लूं, उसके संसाधन को ले लूं, उससे पैसा ले लूं, उसकी चीज़ों को ले लूं और मेरा लाभ हो जाए, मैं अपना फायदा देखने लग जाऊं। ये टीम नहीं बनती है। इससे तो आप स्वार्थी बन जाएंगे। टीम में भी स्वार्थ होता है, ये नहीं कहूंगा कि टीम में स्वार्थ नहीं होता, व्यक्ति का दोनों का स्वार्थ होता है, लेकिन ये क्या होता है, ये विन विन है। वो एक किताब है ना, मैंने अक्सर रिकमेंड करता हूँ, seven habits of highly effective people, उसमें एक आदत क्या बताई गई है, they think about win win. वो जीतने की बात सोचते हैं, दोनों को लाभ होना चाहिए। कोई व्यक्ति मेरी टीम का मेंबर है, मेरी जिम्मेदारी बने उसे लाभ हो जाए, उसकी जिम्मेदारी बने मुझे लाभ हो जाए, तो ये ये संबंध लॉन्ग टर्म तक चलेगा। अच्छा मान लीजिए मेरी टीम में और मेरे मेंबर में ये तय हो जाए कि मुझे ज्यादा लाभ हो जाए, सामने वाले का नुकसान हो जाए, और सामने वाले का नुकसान ना भी सोचे, अगर वो अपना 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 लाभ सोचता रहे, सामने वाले का लाभ ना सोचे, सामने वाले को लाभ ना हो रहा हो, कितने दिन तक ये संबंध चलेगा? नहीं चल पाएगा साहब लॉन्ग टर्म में। और कोई व्यक्ति कहता है ना मैंने एक साल में दस टीम मेंबर बना लिए, ये बड़ी अचीवमेंट नहीं है, लेकिन एक टीम मेंबर दस साल से आपके साथ है, ये बड़ी अचीवमेंट है। इससे पता चलता है कि आप एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे की कमियां अच्छाइयां आप एक्सेप्ट करते हैं। और हर इंसान में ये बात मानकर चलिए, टीम नहीं बना पाएंगे अगर ये स्वीकार नहीं करेंगे कि हर इंसान में कुछ कमियां भी हैं और कुछ अच्छाइयां भी हैं। जब कोई व्यक्ति हमारे साथ जुड़ता है, चाहे वो किसी भी लेवल पर जुड़े, अगर वो टीम का मेंबर बन रहा है तो आपको एज ए टीम लीडर ये जिम्मेदारी, ये दायित्व बनता है आपका कि आप उसकी कमियों के साथ उसको एक्सेप्ट करें। जैसे सामने वाला आपको आपकी कमियों के साथ एक्सेप्ट करता है, आप में भी तो कमियां होंगी, आप में भी तो कुछ ऐसी चीजें होंगी जो शायद एक्सेप्टेबल ना हो, लेकिन सामने वाला कहता है नहीं ठीक है, क्योंकि वो मेरा टीम मेंबर है या मेरा लीडर है, मेरी जिम्मेदारी बनती है मुझे अच्छाइयों की तरफ ध्यान देना, और वो अच्छाइयां मेरे काम की हैं, मुझे बुराइयों पर फर्क नहीं पड़ता। और परिवार में ऐसा ही होता है, फिर टीम इतनी मजबूत बन जाती है कि वो एक परिवार के रूप में बन जाती है, और फिर आप पाएंगे कि आपकी टीम कभी आपका साथ छोड़ेगी नहीं। और बहुत सारे सांसद विधायक जो बने, जो नेता बने, जिन्होंने बड़े स्तर पर राजनीति की, जब मैं उनसे मिलता हूँ, उनकी टीम से बात करता हूँ, उनकी टीम में और उनमें आप अंतर नहीं बता सकते साहब।
इतना भी मतलब कई बार तो ऐसा देखा है उनका रहने का, खाने का सब चीज़ इतना इस लेवल पर आ जाती है कि वो बिल्कुल एक ही लेवल पर है। जैसा अपने लिए सोचते हैं वैसे टीम के लिए सोचते हैं। टीम ये सोचती है कि हमारा लीडर हमसे हमेशा आगे रहे, वो प्रोटोकॉल को फॉलो करते हैं। भले ही एक कमरे में वो रह रहे हैं, चार लोग, पांच लोग, दस लोग दोस्त रह रहे हैं, एक साथ घूमने जा रहे हैं, हंसी मजाक कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही इवेंट पर पहुंच गए तुरंत प्रोटोकॉल फॉलो हो गया। उसको पता है जो पीए है उसकी जिम्मेदारी क्या है, पीए की है, भले वो टीम मेंबर है। ड्राइवर उसको पता है कि गाड़ी ड्राइव करनी है, भले वो टीम मेंबर भी है, क्योंकि मैंने कहा ना ड्राइवर भी टीम मेंबर हो सकता है, आपका पीए भी टीम मेंबर हो सकता है, इवन आपकी वाइफ, आपका बेटा, आपकी बेटी, आपका दोस्त, आपका परिवार के सदस्य भी आपके टीम मेंबर हो सकते हैं। लेकिन कब? जब उस प्रोटोकॉल को फॉलो करते रहें, जब उन्हें पता होना चाहिए कि कहां प्रोफेशनल है और कहां पर्सनल होना है, कहां पर्सनल होने के लिए स्पेस नहीं है। और जो इस माइंडसेट से बैठता है कि क्योंकि ये व्यक्ति मेरा क्लोज हो गया, कई आएंगे टीम मेंबर भी, और कई बार लीडर भी गलती करता है, क्यों क्यों क्लोज हो गए तो वो सिंगुलर में बात करना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे को नाम लेना, एक दूसरे को चिढ़ाना, हंसी मजाक करना। अच्छा वहां तक तो सही है जब ये बंद कमरे में हो रहा है, जब ये पब्लिकली होने लग जाए, जब ये पॉलिटिकल मंच पर होने लग जाए, पॉलिटिकल मीटिंग में होने लग जाए, तो दूसरे लोग क्या समझते हैं? दूसरे लोग समझने लगते हैं कि ये व्यक्ति लीडर तो बन गया, लेकिन इसको टीम को मैनेज करना नहीं आया, इसे समझ में ही नहीं आया, या ये अपनी टीम को समझा नहीं पाया कि एक गैप भी होता है लीडर और टीम के बीच में। जब कहीं सभा हो, कहीं मीटिंग हो, कहीं मिलवाया जाए तो बोलना ना पड़े ये मेरा लीडर है, वो लीडर के हाव भाव से और टीम के एटीट्यूड से पता चल जाना चाहिए कि वो लीडर है। और वहां टीम को ये फर्क नहीं पड़ता है कि हम अपने लीडर को आगे रख रहे हैं, बल्कि टीम को प्राउड फील होता है कि मैं अपने लीडर के साथ हूं, मेरे लीडर की वाहवाही हो रही है, मेरा लीडर आगे है, मेरे लीडर का कार्यक्रम सही हो रहा है, मेरे लीडर की इज्जत हो रही है, यानी मेरी ही इज्जत हो रही है। टीम ऐसा मानने लगती है। वो वैसी टीम बना पाना लगभग, मैंने कहा ना, पांच वर्ष तो मिनिमम समय लगेगा, दस, पंद्रह, बीस वर्ष भी लग सकते हैं। और राजनीति में बहुत लोग सफल होने के बाद भी सांसद विधायक बन गए, भाई पार्टी की लहर थी बन गए, आ, किसी पर्टिकुलर पार्टी से टिकट मिल गई, उस जाति धर्म के लोग संगठित हो गए, उन्होंने जिता दिया, लेकिन वो क्या सफल सांसद या विधायक कहलाएगा अगर वो अपनी टीम नहीं बना पा रहा? अच्छा दोबारा क्या होगा अगर मान लीजिए उस पार्टी की या उस नेता के नाम पर जिसके नाम पर आप चुनाव जीते उसकी लहर नहीं चल रही होगी, तो फिर फिर आपको भी चुनाव नहीं जीत पाएंगे। मान लीजिए वो जाति के या धर्म के आधार पर जो समीकरण आपने बनाए, अगर वो संगठित नहीं हुए और वो बढ़ गए, तो फिर आप तो चुनाव नहीं जीत पाएंगे। चुनाव तब जीतेंगे जब आपकी टीम आपको आगे खड़ा करे, और टीम तब खड़ा करेगी जब आप टीम को खड़ा करें, आप टीम बनाएं और शुरुआत ही ना करें। कई लोग कहते हैं साहब बहुत लोगों को ट्राई किया, लोग धोखेबाज होते हैं, लोग बुरे होते हैं, लोग चीट कर जाते हैं, जब उनका मतलब निकल जाता है लोग चले जाते हैं। बात सही है, मुझे भी बहुत सारे लोगों ने छोड़ा यार, बहुत सारे लोगों ने धोखा भी दिया, बहुत सारे लोगों ने पैसे का नुकसान किया। एंड मोमेंट पर जब मुझे सबसे ज्यादा उनके साथ की जरूरत थी, उन्हें मालूम था वो ऐसे मौके पर छोड़कर चले गए। लेकिन मैंने कभी उनके लिए बद्दुआ नहीं दी, कभी मेरे मन में ये नहीं आया कि उन्होंने गलत कर दिया। मन में यही विचार आया कि किस मोड़ पर, वो कहते हैं ना, किस मोड़ मोड़ पर सूझी तुझे बिछड़ने की, अब जाकर तो हमारे दिन संवरने वाले थे। तो कई बार ऐसा होता है कि वो व्यक्ति छोड़ कर जाता है और उसे एहसास ही नहीं होता कि ये ये तो राइट टाइम था, यहाँ से तो बदलाव हो सकता था। और साथ रह करके जितना कर सकते हैं, वो कहते हैं ना एक और एक ग्यारह, ये अगर टीम बन जाए तो एक और एक ग्यारह अगर हो जाए तो कितनी बड़ी पावर हो सकती है। तो टीम में ये आचार्य चाणक्य कहते हैं ना, सौ लोग मत रखिए कि सौ लोग हो आपके, लेकिन आधे इधर जाओ आधे इधर जाओ और पता चला अपने साथ कोई है ही नहीं, मौका आया तो भाग गए। दो लोग रखिए, लेकिन दो लोग ऐसे होने चाहिए ये आपके लिए जान दे भी सकते हो और जरूरत पड़ने पर जान ले भी सकते हो, आपके लिए इतने लॉयल हों कि आप में और उनमें अंतर ना हो। और फिर जब दो बन जाएँगे तो सौ बनाना बड़ा आसान हो जाएगा। फिर आपको समझ में आ जाएगा, टीम वालों को भी समझ में आ जाएगा कि नहीं, हमें बड़ी टीम की जरूरत है। और टीम में आपस में सिंक्रोनाइजेशन होना जरूरी है। टीम का जो सबसे बड़ा फेलियर का कारण बनता है, टीम लीडर से तो कनेक्ट हो जाती है, टीम के मेंबर आपस में कनेक्ट नहीं हो पाते। उनका सिंक्रोनाइजेशन होना वो किसकी जिम्मेदारी है? वो टीम मेंबर की जिम्मेदारी नहीं है, वो लीडर की जिम्मेदारी है कि लीडर टीम मेंबर को सिंक्रोनाइज करे। और इसमें कई बार दिक्कत आएगी क्योंकि हर कोई चाहेगा आपका राइट लेफ्ट बनना। भाई लीडर है तो फोटो होगा, कुछ होगा, कार्यक्रम हो तो क्या चाहेगा, राइट और लेफ्ट में खड़े हो जाओ। अच्छा राइट लेफ्ट में तो एक एक ही हो सकता है, एक राइट आ गया एक लेफ्ट आ गया, फिर क्या होगा, फिर उसके राइट लेफ्ट में आना पड़ेगा। अच्छा जब कोई टीम मेंबर को आपके अपने बराबर मानेगा तो वो राइट लेफ्ट उसके क्यों आएगा? वो कहेगा भाई इसमें ऐसा क्या है, पहली बार ये आ गया मैं आ जाता हूं। तो उनका आपस में सिंक्रोनाइजेशन होना जरूरी है। जब वो आपस में सिंक्रोनाइज होंगे, उनकी सोच, उनका थॉट प्रोसेस और उन्हें उद्देश्य पता होगा। भाई कॉमन गोल होता है ना, जब हमारा कॉमन गोल क्या है, इस व्यक्ति को लीडर बनाना, इसका प्रोटेक्शन करना, इसको आगे बढ़ाना, इसको सफल बनाना, इस ऑर्गेनाइजेशन को सफल बनाना, इस पार्टी, इस संगठन को आगे बढ़ाना, जो भी कॉमन गोल है। जब तक कॉमन गोल रहेगा तब तक ये, ये आसान हो जाएगा कि सिंक्रोनाइज हो जाए, कनेक्ट हो जाए। जैसे ही कॉमन गोल खत्म होगा, जैसे ही इंडिविजुअल गोल आगे आ जाएगा, इंडिविजुअल लालच स्वार्थ आगे आ जाएगा, तो तब, तब लीडर का रोल बहुत बड़ा हो जाएगा कि उनके इंडिविजुअल आपस में कंपटीशन ना कर दें, कहीं ऐसा ना हो जाए कि टीम में ही फूट पड़ जाए। और कई लोग तो क्योंकि अपनी टीम तो नहीं बना पाते तो क्या करते हैं, बनी बनाई ले आओ। वो कहते हैं ना कि आ, आजकल तो मार्केट में सब कुछ मिलता है, तो क्या ज़रूरत है कपड़े खुद सीने की, ले आएँगे मार्केट से कपड़े सिले सिलाए, तो लोग टीम बनी बनाई ले आएँगे। आजकल रेडीमेड का ज़माना है, तो क्या करो, सामने वाले की टीम तोड़ दो। अच्छा टीम तोड़ना आसान होता है, खासकर से वो टीम है जो अभी बन रही हो, नई टीम हो, तो नई टीम को तोड़ना क्या है, सामने वाले को फूक भर दो, अरे तेरी तो कोई इज्जत ही नहीं है, तेरे तो कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है, अरे तेरे को तो गुलाम बना रखा है, अरे तेरे साथ तो ये कर रखा है, तेरे साथ वो कर रखा है। तो क्या होगा, क्योंकि वो तो अभी नया है बेचारा, उसको लगेगा यार शायद ऐसा होगा। अब वो उसके दिमाग में कीड़ा डाल दिया। और विज्ञान क्या कहता है, जिस नजरिए से आप चीजों को देखने लगते हैं वैसी ही घटनाएँ घटने लगती हैं। मतलब वो घटनाएँ होने नहीं है वास्तविकता में, लेकिन आपका देखने का नजरिया ऐसा हो गया। आप जिस कमरे में बैठे हैं अभी, आप मुझे सुन रहे हैं, जहां भी ऑफिस में, दफ्तर में, जहां भी, वहां आप कमियां ढूंढना शुरू करिए।
आपको पचास कमियाँ दिख जाएँगी, ये नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये फैला हुआ है, वो फैला हुआ है। क्यों? क्योंकि अब आपका माइंडसेट कमियों पर आ रहा है। अच्छा, अभी मैं बोलूँ वहाँ की अच्छाइयाँ देखिए तो सबसे बड़ी तो अच्छाई है कि आपके पास कोई जगह है, कोई कमरा है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं गाड़ी में, बस में, फ्लाइट में कहीं सुन रहे हैं, तो आपका ये लेवल है कि आप ये ट्रैवल कर पा रहे हैं। वो माइंडसेट ये हो गया कि यार मेरे पास क्या क्या है, और हमारा तुरंत माइंडसेट बदलता है, तुरंत के तुरंत। मैं अभी कुछ दिन पहले अपनी टीम के साथ एक कहानी सुना रहा था, उससे बताने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको पता चले कैसे माइंडसेट बदलता है। एक व्यक्ति खड़ा था, बहुत धूप हो रही थी, बहुत धूप थी, और वो व्यक्ति खड़ा हुआ है, पेड़ की छाँव ढूंढ रहा है, तो एक छोटा सा झाड़ दिखा, पेड़ तो नहीं कहेंगे, वहाँ से छाँव में खड़ा हो गया, पसीना आ रहा है। वहाँ से कोई व्यक्ति गुजर रहा है, तो उसने पूछा भाई साहब यहाँ क्या कर रहे हो, इतनी गर्मी हो रही है। उसने भाई साहब मैं जा रहा था कहीं। कह रहे पानी पियोगे? उसने हाँ पानी पीऊँगा, प्यास लगी थी। तो उसने कहा मेरा सामने घर है, मैं लेकर आता हूँ। तो उसे लगा यार कितना अच्छा आदमी है, अनजान आदमी है, जानता नहीं मुझे, राहगीर को पानी पिला रहा है, बहुत अच्छा आदमी है। अब वो गया, पाँच मिनट हुए, दस मिनट हुए, पंद्रह मिनट हुए, बीस मिनट हुए, वो बंदा आ ही नहीं रहा है। अब इसे और गुस्सा आ रहा है, अब इसका माइंडसेट बदल गया तुरंत उसके बारे में, कैसा घटिया आदमी है, अबे भाई पानी नहीं लाना था तो पूछता नहीं कम से कम, मैं थोड़ी देर यहाँ खड़ा होता झाड़ के नीचे, फिर मैं आगे निकल जाता, मेरे को आगे जाना भी है और आ भी नहीं रहा है, और अब मैं क्योंकि उम्मीद हो गई है कि पानी लाएगा तो मैं इंतज़ार भी कर रहा हूँ। बड़ा घटिया आदमी है, बेकार आदमी था, जाने वाला था, तुरंत वो व्यक्ति भागा भागा, उसने कहा भाई साहब माफ़ी चाहता हूँ, मुझे लगा यार आप धूप में खड़े हो, पता नहीं कहाँ जाओगे, क्या पानी लेकर के जाऊँ, सादा पानी, मुझे लगा शिकंजी बना लूँ, तो थोड़ा टाइम लग गया मुझे। अच्छा, उस व्यक्ति का माइंडसेट तुरंत बदल गया, यार मैं तो क्या सोच रहा था इसके बारे में, अच्छा बोल कुछ नहीं रहा है, मन में मन में चल रहा है यार मेरा, मैं तो ये सोच रहा था इसके बारे में कि ये व्यक्ति गलत है, बेकार है, और इस व्यक्ति को ने मेरे मेरे साथ गलत कर दिया, मुझे रोक लिया, लेकिन ये तो बहुत सज्जन आदमी, बहुत अच्छा आदमी है। उसने शिकंजी डालकर गिलास में दी, पीने लगा, जैसे पी तो उसमें चीनी नहीं थी, तो उसको फिर लगा, मन में आया यार हद हो गई, शिकंजी बनाने वो बोल रहा था, चीनी तो उसमें डाली नहीं उसने, तो क्या शिकंजी बनाई है। सोच ही रहा था तभी वो व्यक्ति बोल पड़ा जो पानी लाया था। उसने कहा अरे भाई साहब इसमें ना चीनी मैंने नहीं डाली है, जेब से उसने एक पुड़िया निकाली, उसमें चीनी थी, उसने कहा आप डाल लो, मुझे लगा कहीं शुगर वुगर या कोई बीमारी ना हो भाई साहब को, कितनी शुगर डालनी है, डालनी है कि नहीं डालनी है वो तय कर लेंगे। तो अभी मन में आ रहा था कि यार गलत कर रहा है, अभी फिर माइंडसेट चेंज हो रहा है, यार कितना अच्छा आदमी, कितना सोच रहा है हमारे बारे में। तो ये मतलब दो मिनट में आपको भी समझ में आया ना। अब इसको आप सिंक्रोनाइज करो अपने लेवल पर। मान लो आपके साथ ये घटना घट रही है, आपकी टीम के मेंबर के दिमाग में जो नया व्यक्ति है उसके मेंबर के दिमाग में कितनी जल्दी ये विचार नेगेटिव डाला जा सकता है जब वो टीम में नहीं बना है, टीम का मेंबर नहीं बना है, टीम में अभी जुड़ा नहीं है, उतना सिंक्रोनाइज नहीं हुआ है। इसलिए सिंक्रोनाइज होना जरूरी है कि हम पॉजिटिव माइंडसेट के साथ बैठें, जब हम डिस्कशन करें, डिबेट करें, तो जो भी उसमें लड़ना झगड़ना जो करना कर लिया, बाद में जो डिसीजन ले लिया फिर उस डिसीजन पे सबको टिकना है। ये नहीं चलेगा कि यार मेरी राय नहीं मानी जाती, बार बार दूसरे की राय मानी जाती है। जिसकी राय ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन के लिए, संगठन के लिए, पार्टी के लिए, व्यक्तिगत रूप से या उस उद्देश्य के लिए जिस उद्देश्य के लिए हम इकट्ठा हुए, जो बेहतर है वो कर लेंगे। इससे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि टीम मेंबर में किसकी कितनी ज्यादा चल रही है, किसकी कम चल रही है। और ये लीडर की जिम्मेदारी है। कई बार क्या होता है, लीडर ही गलती कर देते हैं। लीडर क्या करते हैं, लीडर ही पार्शियलिटी शुरू कर देते हैं। मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपको सफल टीम बनानी है, पहली बात तो सफल होना है। राजनीति में सफल बिना टीम बनाए हो नहीं सकते। और अगर सफल टीम बनानी है, मजबूत टीम बनानी है, तो अपनी तरफ से ये गलती मत करना जो बहुत सारे लीडर अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार लेते हैं, वो अपनी टीम में ही पार्शियलिटी करनी शुरू कर देते हैं। या तो किसी को टीम मेंबर मत बनाइए, लेकिन एक बार बना लिया, एक बार आपने एक्सेप्ट कर लिया कि मेरी टीम का मेंबर है, तो फिर वो, वो सारे टीम मेंबर बराबर होंगे। इससे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि उसकी उम्र क्या है, उसकी शिक्षा क्या है, वो दिखता कैसा है, उसकी भाषा, क्षेत्र, धर्म क्या है, जाति क्या है, किसी भी आधार पर कोई भेदभाव नहीं करना। क्योंकि यदि आप भेदभाव करेंगे तो ये हो ही नहीं सकता कि पता ना चले, पता चल जाएगा सब। और अगर हम जाति के आधार पर काम करना चाहते हैं ना, वैसे तो मैं अक्सर रिकमेंड करता हूं कि भाई धर्म और जाति की राजनीति कमजोर राजनेता करते हैं, नहीं करनी चाहिए। फिर भी आप कहते हो नहीं जी मेरे यहां तो धर्म की चलेगी, या मैं तो एक पर्टिकुलर धर्म की या पर्टिकुलर विचारधारा की, पर्टिकुलर जाति की राजनीति करूंगा, कर लीजिए। तो फिर अपनी टीम में उसी जाति के लोग रखिए, बात ही खत्म, दूसरी जाति को रखने की जरूरत नहीं है। और अगर रखेंगे और फिर आप वहां पर जातिवाद करेंगे, फिर आप जाति के खिलाफ बोलेंगे, किसी पर्टिकुलर जाति कमियों के बारे में बोलेंगे, अपनी जाति को ऊंच और दूसरे को नीचा दिखाएंगे, इसको कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, कोई भी नहीं करता साहब। धर्म क्या है? धर्म और जाति व्यक्ति के लिए ऐसी है जैसे माता पिता, और हर किसी को चाहे कैसे ही हो अपने ही माता पिता सबसे ज्यादा अच्छे लगते हैं, सबसे ज्यादा सम्मानित लगते हैं। अब उनके माता पिता का कोई अपमान करेगा, चाहे कितने ही बुरे क्यों ना हो, वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। आप करेंगे क्या? अपने ऊपर देखिए यार, आपके माता पिता की आपसे बिल्कुल भी नहीं बनती, बिल्कुल वो छत्तीस का आंकड़ा रहता है, लेकिन आपके माता पिता कोई अपमान करेगा आप सह लेंगे? कोई नहीं सहेगा साहब, क्योंकि धर्म और जाति माता पिता की तरह ही है, उसका अपमान नहीं होना चाहिए। अगर आप टीम बनाना चाहते हैं तो इन बेसिक प्रिंसिपल को फॉलो करिए। बाकी जब मैंने कहा ना, जिस दिन आप सीरियस हो, जब आपको लगे मुझे राजनीति की बारीकियां सीखनी है, जब आपको लगे वाकई मैं शायद टीम के कारण ही सफल नहीं हो पा रहा या मैं टीम नहीं बना पा रहा, तो टीम बिल्डिंग प्रिंसिपल सीख लेना। बेहतर तो ये रहेगा कि आप आकर के ऑफलाइन सीखो, वन टू वन बैठेंगे, ट्रेनिंग भी दूंगा मैं और वन टू वन बातचीत भी करेंगे। फिर भी आपको लग रहा है नहीं मैं तो देश के दूसरे कोने से हूँ या मैं विदेश से सुन रहा हूँ, मैं नहीं आ सकता इंडिया, अभी दिल्ली नहीं आ सकता, तो कोई बात नहीं, आप हमारी वेबसाइट है W W W dot I P L India dot O R G, वहाँ जाओ, वहाँ team building training, V I P M P M L A level training है, डिटेल politicaltraining सेक्शन में, वहाँ जाके टीम बिल्डिंग की ट्रेनिंग लो। और जब भी, जब भी राजनीति में आना हो, जब भी सफल होना हो, जिन लोगों को भी सांसद विधायक बनना है और बने रहना है, उन्हें आज नहीं तो कल टीम बिल्डिंग सीखना पड़ेगा। और ये एक टास्क है, ये एक आर्ट है, ये एक साइंस है, ये एक विज्ञान है, सीखा जा सकता है।
ये नहीं कहूँगा सीखा नहीं जाता, हाँ मुश्किल है क्योंकि इतना आसान तो नहीं है। अगर आसान होता तो वही है ना, आचार्य चाणक्य से जब चंद्रगुप्त ने कहा गुरुदेव क्या राजा बनना इतना इतना कठिन काम है, तो गुरुदेव ने क्या कहा, चंद्रगुप्त यदि राजा बनना इतना ही आसान होता तो ना किसी चाणक्य की जरूरत होती, ना किसी चंद्रगुप्त की जरूरत होती, कोई भी राजा बन जाता। अगर टीम बनाना इतना ही आसान होता तो ना Shahnawaz Chaudhary Bhartiya की जरूरत होती, ना आपकी जरूरत होती, कोई भी बन जाता। यह आसान नहीं है। और तभी 99%, 99% people who enter into politics failed, उसका एक बड़ा कारण है टीम नहीं बना पाना। ना बना पा रहे हैं और ना कोई बता पा रहा है, कोई बताना भी नहीं चाहता, कोई सिखाना भी नहीं चाहता। जो सफल हो जाते हैं राजनेता वो कभी नहीं बताते कि मैं अपनी टीम के कारण सफल हुआ। सच्चाई यही है, जितने भी राजनेता सफल हैं उनकी सफलता के पीछे सबसे बड़ा कारण उनकी टीम का है। मजबूत राजनेता मजबूत टीम बनाते हैं, बड़े राजनेता बड़ी टीम खड़ी करते हैं और टीम राजनेता को बड़ा बना देती है। साधारण राजनेता जीवन भर अपने आप को बड़ा बनाने में, राजनीति को बड़ा बनाने में लगे रहते हैं, टीम पर काम नहीं करते और कभी कभी बड़े राजनेता नहीं बन पाते। मैंने कोशिश की टीम बिल्डिंग के बारे में जितना बता सकता भाई देखो, प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी जो ले, लेते हैं उन्हें भी बहुत कुछ देना होता है, तो सारी बातें तो नहीं बताऊंगा, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन जितना मैंने बता सकता था काफ़ी चीज़ें मैंने देने की कोशिश की। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। आप नोट्स बना रहे होंगे क्योंकि ये सारी ट्रेनिंग वीडियोज़ हैं, तो आप जब भी सुने नोट्स बनाएं ताकि आपको पता रहे क्या क्या करना है, ताकि आपको अगले दिन से कुछ टास्क मिल जाए, काम करने को मिल जाए। फिर भी मुझसे बात करना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, दो चार पाँच मिनट बात करनी है, फ्री ऑफ कॉस्ट बात करिए, मैं गाइड करूंगा आपको। अगर डिटेल में काउंसलिंग लेना चाहते हैं, रोड मैप बनवाना चाहते हैं, ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन जो नंबर मिलेंगे उन पर बात करिएगा, डायरेक्ट मुझसे बात हो जाएगी। मैं जज कर लूँगा किस लेवल पर अभी आप हैं, क्या क्या लेवल पर और सीखने की ज़रूरत है, मैं आपको गाइड कर दूंगा। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।